हेलो बच्चों, Career Platform आप सबका स्वागत करता हूं। मैं हूं विनोद और आज हम डिस्कस करने वाले हैं second order, third order, fourth order, dot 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 nth order kinetics. देखो बच्चों, हमारी जो काइनेटिक्स है, हमने जीरो ऑर्डर ऑलरेडी डिस्कस कर दिया, सूडो फर्स्ट ऑर्डर डिस्कस कर दिया, फर्स्ट ऑर्डर डिस्कस कर दिया। तो ऐसा भी तो हो सकता है कि second order होगा, थर्ड होगा, फोर्थ होगा, एक nth order तक काइनेटिक्स हो सकता है, नहीं? तो हम एक जनरल फॉर्म भी हम लास्ट में बताएंगे आपको, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर हम इतने सारे चीज़ें तो नहीं पढ़ पाएंगे, हम एटलीस्ट second order पहले हम आपको डिस्कस करके बताते, इसी तरह से जो है हम बाकी सबको डिस्कस करेंगे। तो second order kinetics, second order अगर हम काइनेटिक्स की बात करें तो देखो बच्चों कैसे हम काम करते हैं, कैसे वर्क करता है second order. सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ second order reaction के लिए कि अगर हमारे पास कोई भी जैसे ए है, ठीक है, और हम प्रोडक्ट बना रहे हैं, ठीक है, तो आर is equal to क्या लिख सकते हैं, के ए इसकी पावर टू, ये लिखूंगा फर्स्ट, नहीं क्यों कि second order है तो दो पावर कर दिया। और दूसरी तरीके से आर मैं लिखूंगा माइनस, ठीक है, one by one D A by, ठीक है, डी टी, ये भी लिख सकता हूँ, या आप इसको डायरेक्ट लिख दीजिए minus one by one D A by D T, ये लिख सकता हूँ, इसको सेकेंड बोल दो। अब देखो ये क्या है, एक तरह का इसका जो graph अगर देखोगे ना, तो ये अगर इधर हम अगर आपका कंसंट्रेशन का अगर ले ले, इधर रेट ले ले, इसका graph देखा जाए तो हमारा graph कैसा होगा, इस, इस तरह से graph होगा, एक कर्व होगा एक तरह से, y is equal to x square का graph होगा। नहीं, बात करते हैं इस दोनों इक्वेशन से, rate law एक्सप्रेशन दोनों का अगर हम इक्वेट कर दे तो from equation first and second we have, हम क्या पाते हैं बच्चों दोनों इक्वेशन से, हम ये पाएंगे कि minus one by one D A by D T is equal to क्या होगा, के के ए स्क्वायर होगा। तो यहाँ पे क्या करो, D A by A square equal to minus K D T लिख सकता हूँ, ठीक है। अब आप क्या करो, इसको इंटीग्रेशन कर लो, तो आ, मैं लिख लेता हूँ t equal to zero second पे ए जो है ए नोट होगा, ए, ए जो है ए नोट होगा, और t equal to t second के बाद, sorry, t equal to zero पे ए जो है ए नोट होगा, नहीं, और t equal to T time के बाद ए जो है हमारा क्या हो जाएगा, ए नो, ए के बराबर। तो मैं इसको इंटीग्रेशन करता हूँ D A by A square, A naught से लेकर के ए तक इज इक्वल टू, यहाँ इंटीग्रेशन करता हूँ माइनस के डी टी, जीरो से लेकर टी तक। अब ए स्क्वायर का क्या होगा integration, minus one by A, ठीक है, और ए नोट से लेकर के ए तक, और इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, के टी जीरो से टी तक, ठीक है बच्चों। तो अब यहाँ से क्या करो, इसमें से घटाओगे ना तो क्या होगा, वन बाय, इसमें अगर देखा जाए तो one by A naught minus one by A equal to यहाँ माइनस, ठीक है, के टी हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो इसको इधर ले जाओ, इधर इसको इधर होता है one by A equal to, ठीक है, यहाँ ऐसे कर लो, one by A naught minus one by A equal to minus K T, ये हमारा जो है इक्वेशन हो गया, ठीक है। यानी हम टी इक्वल टू क्या लिखेंगे, टी इक्वल टू अगर पूछेगा तो यहाँ से टी इक्वल टू लिख दीजिए, टी इक्वल टू क्या लिखेंगे, वन बाय के, ठीक है, और one by A minus one by A naught, यही हमारा टाइम, एक rate law एक्सप्रेशन हो गया एक तरह से, ठीक है। तो one by K into one by A minus one by A naught, ठीक है, तो ये आपका एक एक्सप्रेशन हो गया, ठीक है। तो अगर आप इसका ग्राफ खींचेंगे ना, ठीक है, इधर अगर आप ग्राफ ले ले, ठीक है, तो इसका अगर हम इसको एक्स एक्सिस पर ले ले, ठीक है, इसको वाई एक्सिस पे जैसे कर लो ना, आप इसका ग्राफ अगर आप खींचना चाहते हैं, ठीक है, तो आप ग्राफ भी खींच सकते हैं। कैसे खींचेंगे तो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले कंसंट्रेशन का वर्सेस ग्राफ ले लीजिए। यहाँ से अगर यहाँ से मैं लिखता हूँ तो one by A equal to K T अब plus one by A naught, तो ये क्या हो गया, y equal to M X plus C का ग्राफ हो गया, मतलब ऐसे ग्राफ हो जाएगा, ये इस तरह से ग्राफ, नहीं नहीं सॉरी पॉजिटिव ग्राफ होगा, ग्राफ आपका यहाँ भी नहीं, ये भी सही नहीं है, ये ग्राफ होगा इस तरह से, यानी ग्राफ यहाँ से आएगा, ठीक है, पॉजिटिव हो जाएगा, जहाँ पे ये हो गया वन बाय ए नोट, ठीक है, और ये जो ऊपर हो गया वन बाय ए का ग्राफ है, और इधर आपका ग्राफ हो जाएगा किसका, टी का, और स्लोप हो जाएगा आपका इसका के, स्लोप हो जाएगा आपका के। तो इस तरह से graph होगा, ठीक है, इसका graph, ठीक है बच्चों। और अगर हम बात करें लाइफ, half life का, तो half life भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। second order का तो half life कैसे निकालेंगे, तो half life मतलब टी हाफ, तो टी हाफ का मतलब क्या होता है, 50% रिएक्शन कंप्लीट हो चुका है। तो जब रिएक्शन 50% कंप्लीट हो जाएगा तो ये कंसंट्रेशन कितना होगा, ए नोट बाई टी हो जाएगा। तो टी इजकल टू क्या लिखोगे, टी हाफ, तो वन बाई के, ठीक है, और A naught is equal to one by A naught by two और minus one by A naught, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, वन बाई के और two by A naught minus one by A naught, ठीक है। तो इसका मतलब वन बाय, ठीक है, क्या होगा, के ए नोट। तो टी हाफ जो है ना, half life हो गया वन बाय के ए नोट हो जाएगा, ठीक है। Half life of the second order reaction का आपका क्या हो गया, वन बाय के ए नोट हो जाएगा, ठीक है। तो उसी तरह से आप ना, जैसे second order का मैंने बता दिया, ठीक है, उसी तरह से आप जो है ना थर्ड ऑर्डर का भी आप खुद से ड्राइव करना, ठीक है। जब आप थर्ड ऑर्डर करेंगे ना तो ए जो है, जब आप थर्ड ऑर्डर करोगे तो एक ए जो आपका प्रोडक्ट होगा, ठीक है, तो ए जब प्रोडक्ट होगा तो ए जो है आ, आपका अगर आप आर इजकल टू लिखोगे तो के ए का पावर थ्री लिख देना, ठीक है, और इससे आप ड्राइव करना, ठीक है। तो थर्ड ऑर्डर का हो जाएगा। इसी तरह से आपको nth order का भी आपको डिस्कस करना है, ठीक है। तो एक वीडियो में मैं उसको nth order का मैं लास्ट में डिस्कस कर दूंगा, इस वीडियो में हम जो है यहीं तक रखते हैं, ठीक है। तो thank you Career Platform।